वेल्कम बैक टूबर यूटिशन फ्रेंड टोड़ेंग टॉपिक टेबल नंबर 11.1 यह जो टेबल है यह आपको क्लास 11 के चैप्टर 11 ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में मिल जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हो एक टेबल बना हुआ है तो यहां पे पहले आपको क्लेगे लिखा हुआ प्रोपर्टी idée प्रोपर्टी फीशिंपर डिफ्यूजन और जो NCIAT में दिया वा वह यहां पर ट पहले दीशिव एक्टीव बात में दिया वा यहां यह देखो आ मैंने क् मैने यादद करने का लिए इलिए प्रोपर्टी सिम्पल अक्टीव और फैसिलेटेट यह धियान में रखना बस ठीक है प्रॉपर्टी देखते हैं क्या क्या लिखा हुआ पहला है रिक्वाइज स्पेशल मेंब्रेंट प्रोटीन्स हाली सेलेक्टिव ट्रांसपोर्ट सेचुरेट अफिल ट्रांसपोर्ट रिक्वाइज एटीपी तो अगर याद रख सकते हो कि रिक्वाइज स्पेशल मेंब्रेंट प्रोटीन अगर सेलेक्टिव याद रहेगा तो हाइली सेलेक्टिव पढ़ सकते हो ट्रांसपोर्ट याद रहेगा तब ट्रांसपोर्ट पढ़ सकते हो अपहिल ट्रांसपोर्ट अगर फीट ट्रांसपोर्ट दो लोगों को तो ट्रांस पॉर्ट सबस्क्राइब पहले दूसरा अफिल ट्रांस्पोर्ट और यह class ए से याद रखना क्य Красपैल सबस्क रोड़ अगर मान लो आप लोगों को पास्ता मिलेगा खाने को ठीक है बहुत होता है जिस बहुत होता है पसंद होता है किसी को नहीं पचाना मालो जिसे पसंद है तो पास्ता का मैंने लिखा है पी एस टी ए ऐसे याद रखना है पास्ता जैसे रखना है पी एस टी ए क्या याद रखना है पास्ता पी एस टी ए प यह से याद रखना है ATP याद हो गया क्या याद रखना है PASTA PSTTA PSTTA PASTA याद हो गया P से क्या रखना है PROTEIN यह याद हो गया फिर से देखते हैं A C ATP T से ट्रांसपोर्ट एसे से प्रोटिन इतना याद रखना है अब आपको अगर PASTA मिलेगा तो पहले तो आप क्या बोलोगे कहीं आप बहार जोगे आपको PASTA मिलेगे पहले मना करोगे NO बोलोगे फिर आप YES बोलोगे यह याद रखना है तो अगर ऐसा भी याद नहीं रखना तो इसे चोड़ दो यह याद रखना पास्ता मिला आपको पसंद आपने उसे साफ कर दिय आप क्या खाकिया क्या कर द दिया 65 पास्ता मिला पास्ता क्या कर दोगे आपको मना करना पास्ता साफ करने से पास्ता खाने से मतलब पास्ता को साफ करने से यह होता है ना मालों प्लेट में अगर आपको पास्ता मिला तो पास्ता खाओगे तो साफी तो होगा जब प्लीन होगा तो पास्ता साफ करने अगर आपको मिलेगा तो पहले आप क्या बोलोगे नो पहले आ याद रखना है तो y e s yes में 3 आता है एक दो तीन तीन अलफाबेट है इसलिए तीन बारी ऐसा है का n o में कितना अलफाबेट आता है n o दो अलफाबेट आता है इसलिए कितने में no है no no याद हो गया एक बार आप NCRT से देखते हैं मैंने क्या बताया आपको यहाँ पर जब भी पढ़ यहीं पर लिख देना पास तब से प्रोटीन याद रखना है एससे highly selective याद रखना है फिर टी से टी से तो एक क्या करना है ट्रांसपोर्ट सैचुरेट ज्यान में रखना और एक में अफेल ट्रांसपोर्ट यहीं इंप्र वर बता रहा हूं आपको ध्यान रखना फिर लास्ट में पास ता के बाद टी टी के वार ए ए फ़ एटी प अगर एटी प्या रहे का तो रिक्वाइज एटी पे अनरजी यह स माल लोगे, फिर सेसलेटेट में क्या बोलोगे, येस भी बोलोगे, नो भी बोलोगे, तो स्टार्टिंग येस कितने में बोलोगे, तीन में और नो किस में बोलोगे, दो में, एक दो, तीन, एक दो, क्यों कैसे याद रखना, एक दो, तीन, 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 अलफाबेट से येस ह है ऐसे ही और नो मतलब एक दो एक दो ऐसे याद रख सकते हो ठीक है आई होप कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीच उनको लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना थैंक यू